नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dineshkvohra। News launcher में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में Bindas Bo l, जो बात करेंगे सीधी करेंगे, बिल्कुल सपाट ढंग से कहेंगे। आज का विषय, थोड़ा वक्त रुकिए, आपकी हर आजादी आपसे छीन ली जाएगी और कोई कुछ नहीं कर पाएगा। दोस्तों, देश में धीरे धीरे स्थितियां कुछ ऐसी पनप रही हैं जहां पर सभी व्यवस्थाएं, सभी इंस्टीट्यूशंस ऑलमोस्ट ध्वस्त हो चुकी हैं। अब अगर उनके आदेश भी आते हैं या जजमेंट भी आते हैं या फैसले भी आते हैं तो एक तरफा आते हैं, चाहे वो सीएजी हो, ईडी हो, सीबीआई हो, इनकम टैक्स हो, डीआरआई हो, कस्टम्स हो, एक्साइज हो, जीएसटी हो, पुलिस हो या फिर न्यायपालिका, करीब करीब सबने ही घुटने टेक दिए हैं। मेरे जो कॉलम्स आप दिनेश के वोरा न्यूज टाइम पे देखते आए, सुप्रीम कोर्ट के आधे अधूरे फैसले और सभी फैसले मोदी जी के पक्ष में गए। जो 370 आया वो भी उनके पक्ष में गया। कुछ दिनों बाद इलेक्टोरल बॉन्ड पर फैसला आएगा, वो भी उन्हीं के पक्ष में जाएगा। पेगासस हो, राफेल हो, राम जन्मभूमि हो, दिल्ली अध्यादेश हो, महाराष्ट्र डिस्क्वालिफिकेशन हो या फिर अभी 370 हो, सीएए हो या फिर आने वाला इलेक्टोरल बॉन्ड हो, हर फैसला मोदी के पक्ष में है। आप कहेंगे क्या मैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई टिप्पणी कर रहा हूं? नहीं, मैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, लेकिन मेरा एक लोकतांत्रिक अधिकार है कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट ईश्वर का जजमेंट नहीं है और मुझे उस जजमेंट से असहमत होने का अधिकार है। यह ठीक है कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की जो बाध्यता है लोगों के लिए वो तो रहेगी, <clears throat> उससे तो मैं भी इनकार नहीं कर सकता, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि मैं सुप्रीम कोर्ट के हर जजमेंट से सहमत हो जाऊं। स्वीकार करने की बाध्यता है, स्वीकार करने की लीगली बाध्यता है, मेरे ऊपर बाइंडिंग है, 140 करोड़ के ऊपर बाइंडिंग है, वो, वो मैं मानता हूं, लेकिन मेरा असहमत होने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट मुझसे नहीं छीन सकता। वो लोकतंत्र है। हो सकता है आपका फैसला बहुत उत्तम हो, बहुत बेहतर हो, लेकिन अगर मैं उससे सहमत नहीं हूं और मेरी आत्मा कहती कि मैं उससे सहमत नहीं हूं तो नहीं हूं। चाहे वो राम जन्मभूमि का केस हो, पेगासस का केस हो, राफेल का केस हो या कोई और केस हो।
तो सुप्रीम कोर्ट के जितने फैसले हैं, जो रिसेंट फैसले आए हैं, जो मोदी के पक्ष में गए हैं, उससे अगर हम अपनी असहमति दर्शाते हैं तो हम कोई गुनाह नहीं करते हैं और सुप्रीम कोर्ट को सुनने के लिए तैयार होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट ईश्वर नहीं है, उसके ऊपर भी एक ईश्वर है जो अल्टीमेट जज है। बाकी व्यवस्थाएँ वो तो ध्वस्त हो गई हैं। जहाँ तक आपकी आजादी है, आपकी बोलने की आजादी, हर किस्म की आजादी आपसे छीन ली जाएगी। ऐसी कोई आजादी जो है, आप ये समझिए जो आपके पास रह जाए नहीं होगी। आप हफ्ते में 45 घंटे काम करते हैं, वो आजादी आपसे छीन ली जाएगी और उसकी पृष्ठभूमि नारायण मूर्ति और कई और लोगों ने बना दी। अब आप 70 घंटे काम करने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि अब आप गुलाम हैं। आपके पास अधिकार नहीं है कि आप विरोध कर पाओ। मोदी जी कहते हैं कि 25 साल के लिए सब कुछ कुर्बान कर दो, सब कुछ कुर्बान कर दो, इस देश के लिए अपना सब कुछ खपा दो। खपा दीजिए साहब, किसने मना किया है? आपकी जिंदगी तो आपकी है नहीं, ना आपके बाल बच्चों की है, ना आपकी पत्नी की, ना आपके माँ बाप की, ना आपके पति की, ना आपके बेटे बेटी की, किसी की नहीं है। इस देश के लिए खपा दो। मोदी जी ने कल भी कहा, राष्ट्रहित में सब कुछ करना जरूरी है। कभी-कभी मैं सोचता हूं कि राष्ट्रहित क्या है? क्या राष्ट्र 140 करोड़ लोगों से अलग है? क्या आप और मैं इस राष्ट्र का हिस्सा नहीं है? जब हम कहते हैं राष्ट्र के लिए कुर्बान कर दो, तो कौन है वो राष्ट्र जिसके लिए कुर्बान कर दें? क्या पत्थरों के लिए, पहाड़ों के लिए, नदियों के लिए कुर्बान कर दे जीवन? किसके लिए कुर्बान कर दें अल्टीमेटली? क्या चंद लोगों के लिए जो दौलत इकट्ठी करते चले जा रहे हैं उनके लिए जीवन कुर्बान कर दें? या फिर अपने परिवार के जो सदस्य हैं उनको बेहतर बनाने के लिए अपना जीवन कुर्बान कर दें? क्या करें अल्टीमेटली? राष्ट्र क्या है? राष्ट्रहित। जो हमारा हित है वही तो राष्ट्रहित है, जो जनता का हित है वही तो राष्ट्रहित है, जो परिवार का हित है वही तो राष्ट्रहित है। और कौन सा हित होता है? और राष्ट्र क्या है इसके अलावा? यानी कि अगर मैं अपने परिवार के लिए काम करता हूं, उनके रोटी पानी का बंदोबस्त करता हूं, तो क्या यह राष्ट्रहित नहीं है? क्या आपका राष्ट्रहित कोई और है क्या? तो हो सकता है मोदी जी आप अपने परिवार को छोड़ दो और फिर कहो कि सारा राष्ट्र मेरा परिवार है। जो अपने परिवार को नहीं देख पाया वो राष्ट्र को क्या देखेगा?
योगी कहते हैं, योगी आदित्यनाथ, सारे लोग एक साथ जुट जाए 140 करोड़ तो देश महान बन जाएगा। लेकिन सारे लोग काम कर रहे हैं तो योगी जी, ऐसा तो कोई है ही नहीं जो काम ना कर रहा हो। बच्चे स्कूल जा रहे हैं, शिक्षक पढ़ा रहे हैं, वैज्ञानिक अपना काम कर रहे हैं, व्यापारी अपना काम कर रहे हैं, किसान खेतों में रोज जाता है, मजदूर काम करता है रोज, तो रोजी रोटी कमाता है, जवान सीमा पर रक्षा कर रहा है, जो मीडिया में काम कर रहे हैं वो लोग अपना काम कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले अपना काम कर रहे हैं, इंजीनियर अपना काम कर रहे हैं, डॉक्टर अपना काम कर रहे हैं, नर्स अपना काम कर रहे हैं। तो सारे जुट जाए तो क्या मतलब, जुटे तो है सारे। आपकी जुटने की परिभाषा क्या है बताइए ना, आपको क्या कहना चाहते हैं आप? आपसे आपका वक्त छीना जा रहा है, आपकी आजादी छीनी जा रही है, जो आपके थोड़ा बहुत सोने का वक्त है वो भी छीना जा रहा है। आपसे कहा जा रहा है मोदी जी दिन में तीन घंटे सोते हैं, आपको मालूम है तीन घंटे, तो आपको भी तीन घंटे सोना चाहिए। देश के लिए कुर्बान कर दो बाकी सब कुछ। मोदी जी कुर्बान करते हैं, सिर्फ तीन घंटे सोते हैं, तो आप सब भी तीन घंटे सोया कीजिए, तो आपकी सोने की आजादी भी छीन ली जाएगी। तो आपको मशीन में कन्वर्ट किया जा रहा है। आपसे कहा जाएगा कि आपकी आस्था किसमें है, सिर्फ हिंदुत्व में आस्था रखनी है आपको, वो आपकी आजादी छीन ली जाएगी आपसे। आप किसी और धर्म में आस्था रखेंगे तो आपकी कोई इज्जत नहीं होगी। आपकी आजादी कि आप चुनाव लड़ना चाहते हैं <clears throat> तो भारतीय जनता पार्टी कही आपको चुनाव लड़ने की आजादी नहीं है। मैं, अगर आप सिख हैं, ईसाई हैं, मुसलमान हैं, तो मैं आपको आजादी नहीं देता कि आप मेरी पार्टी से चुनाव लड़ सके, मैं आपको नहीं मानता, मैं सिर्फ हिंदुओं को टिकट दूंगा। तो आपसे वो आजादी छीन ली जाएगी, छीन ली गई है एक्चुअली। बोलने पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा, लगा दिया गया है। महुआ मोइत्रा को सजा दे दी गई। संसद में कहा गया कि उनको आधे घंटे का बहस का टाइम तब बोलने तो दिया जाए। ओम बिरला स्पीकर कहते हैं नहीं, हम इनको बोलने नहीं देंगे, तो बोलने की आजादी छीन ली गई। अपना पक्ष रखने की भी आजादी नहीं है इस टाइम। नौकरी मत मांगो, ये आपको आजादी नहीं है कि आप नौकरी मांगोगे। सरकार का काम नौकरी देना नहीं है। सरकार बड़े पहले कह चुकी है, not my job to give you job. सरकार कहती है शिक्षा देना भी मेरा काम नहीं है, बच्चों को कहां शिक्षा देना अपने आप निपटो। सरकार शिक्षा देने के लिए नहीं बनी, आपको स्वास्थ्य देने के लिए नहीं बनी। ये आपको आजादी नहीं है कि आप उससे वो अधिकार मांग सको, शिक्षा और स्वास्थ्य का अधिकार हो ना। इसलिए महाराष्ट्र सरकार ने पांच हजार स्कूल डोनेट करने का फैसला किया, प्राइवेट सेक्टर को तुम ले लो, तुम चलाओ, हम शिक्षा नहीं दे सकते, हमारे पास पैसे नहीं है। तो वो आजादी नहीं है आपके पास।
महँगाई की बात करने की आजादी नहीं है आपके पास। मोदी जी कभी महँगाई की बात नहीं करते, कभी भी नहीं करेंगे। दस साल में देख लो, दस साल पहले क्या करते थे कि कितनी महँगाई है, अब नहीं करते। तो महँगाई की बात करने की आजादी भी आपसे छीन ली गई है, लिखने बोलने की आजादी आपसे छीन ली गई। कुछ लिखोगे बोलोगे तो जेल भेज दिए जाओगे। फिर कहते देश पर सब कुछ कुर्बान कर दो। ये लोग खुद को सेवक कहते हैं कि हम देश के सेवक हैं। सारी दौलत इनके पास, सारी पावर इनके पास, सारी कुर्सियाँ इनके पास, हाथी जैसा मद है इनको। ये सेवक नहीं है, ये तो भगवान है आज के। सेवक तो 140 करोड़ लोग हैं जो भेड़ बकरियों के रेवड़ की तरह पिसते हैं, कहते हैं जो कहा जाए वो करो। भागवत कहते हैं, मोहन भागवत आरएसएस के, प्रश्न मत करो, ये आजादी तुमको नहीं है, प्रश्न मत करो, तुम्हें प्रश्न नहीं करना है, फॉलो करो जो तुमसे कहा जाता है। तुम ज़ॉम्बी हो, तुम सिर्फ एक किस्म से भेड़ बकरियाँ हो, सोचना नहीं है, जहाँ आपको हाँक दिया जाएगा वहाँ चले जाओ, उसका मरते हो जीते हो कोई बात नहीं। माइथोलॉजी को हिस्ट्री मानो, माइथोलॉजी कब से हिस्ट्री हो गई? ग्रीक माइथोलॉजी कब से हिस्ट्री हो गई? इंडियन माइथोलॉजी रामायण महाभारत कब से हिस्ट्री हो गई? हिस्ट्री डेट के साथ होती है, इनकी कोई डेट नहीं है, ये माइथोलॉजी है। लेकिन ये कहते हैं माइथोलॉजी को हिस्ट्री मानो, ये आजादी छीन ली गई है। जिंदा रहना है, पाँच किलो अनाज के टुकड़े फेंक दिए आपको पाँच साल के लिए, अगले पाँच साल तक मरोगे नहीं। पाँच किलो अनाज के टुकड़े फेंक दिए गए हैं। हम भेड़ बकरियाँ हैं ना, गंवार हैं, तो पाँच किलो अनाज लो चुप हो जाओ, यही तुम्हारी औकात है। पुराने जमाने में फिल्मों में बेन हर में टेन कमांडमेंट में गुलाम दिखाते थे ना, ये गुलाम है, 140 करोड़ गुलाम, जिनसे उनकी सोच छीन ली गई, विचार छीन लिया गया। अब ये कूप मंडूक हैं सारे के सारे, कुएँ के मेंढक हैं। इन्हें मोदी जी में भगवान नजर आता है, ये गॉड है। मीडिया चैनल्स, ये ग्लोबल टाइम्स है। चीन का मुखपत्र जो ऑफिशियल है ग्लोबल टाइम्स है, कई भाषाओं में छपता है, वो वही छापता है जो सरकार कहती है। तो हमारे सारे के सारे जो चैनल्स हैं ना गोदी मीडिया के, ये सब ग्लोबल टाइम्स हैं। ये वही लिखते और बोलते हैं जो मोदी जी कहते हैं, जो वो नहीं कहते वो ये नहीं कहते। तो this this is Global Times अवतार है ये।
ये कहेंगे इस्लामोफोबिया है, इस्लाम को खत्म कर देना है, मुसलमानों से सारे अधिकार छीन लेने हैं, उन्हें एक भी टिकट नहीं देना है, वो चुनाव नहीं लड़ सकते, रोटी खाएं और जिंदा रहें बस। क्रिश्चियंस रोटी खाएं जिंदा रहें, टिकट मत मांगो। सिख रोटी खाएं जिंदा रहें, टिकट मत मांगो, हम टिकट नहीं देंगे तुमको। bjp में किसी माइनॉरिटी का कोई काम नहीं है ना। इस्लामोफोबिया, हिंदुत्व की चाशनी पियो, कहीं जाओगे ये त्योहार है हिंदुओं का, वहां 20 लाख दिए जलेंगे, वहां 30 लाख दिए जलेंगे, जला लो। गरीब की झोपड़ी में तो एक दिया भी नहीं जलता, रोशनी नहीं है, अंधकार में डूबी हुई है, थोड़े दिए वहां भी जला देते। महंगाई और बेरोजगारी ये बात मत करो। चंद उद्योगपति अंबानी अडानी जैसे, वो दूसरे भगवान हैं, तुम काम करो ताकि उनके खजाने भर सके। और बाकी इनके पास ईवीएम है, ईडी है, आईटी है, सीबीआई है, जितने भी एजुकेटेड लोग हैं भारत में, चंद लोगों को छोड़कर सब कूप मंडूक, दिमाग नहीं है, पैदल है दिमाग के। आपसे आपकी आजादी छीन ली गई और फिर भी आप कहते हो हम खुश हैं। क्यों खुश हैं? मोदी जी ने मुसलमान की चूड़ी टाइट कर दी, मोदी जी ने सिखों की और क्रिश्चियंस की चूड़ी टाइट कर दी। अब हिंदू हित की जो बात करेगा वही यहां पर राज करेगा। हिंदू हित, सारी आजादियां छीनने के बाद, उसके बाद भी लोग कहें कि ये राज बेस्ट राज है, तो भाई इनको बहुत बहुत मुबारकबाद। फिर, फिर तो ढूंढना पड़ेगा कि अल्टीमेटली गुलामी और आजादी में क्या फर्क होता है। शुक्रिया आपका बहुत बहुत। News Launcher को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही में dineshkvohra News Time को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, फीडबैक देते रहिएगा, बताते रहिएगा प्रोग्राम कैसे लगे। मिलेंगे बहुत जल्दी Bindas Bol के अगले अंक में। धन्यवाद।